तो कैसे हैं दोस्तों आप सब, और आज मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं फोर्स तूफान। और गाड़ी का आप लोग फ्रंट से यहां पर कंप्लीट लुक देख सकते हैं। एसी नॉन एसी दोनों ही ऑप्शन में आती है फोर्स तूफान। ब्लैक फिनिश में आप लोगों को गाड़ी के अंदर बम्पर मिलता है और यहाँ फोर्स कंपनी की बैजिंग देखने को मिलती है, फोर्स की बैजिंग मिलती है क्रोम फिनिश के साथ। रिफ्लेक्टिंग टेप मिलती है यहाँ पर बेहतर आप लोगों की सेफ्टी के लिए। Big size clear lens halogen headlamp मिलती है हाई बीम लो बीम के साथ with turn indicator bulb and parking light. नीचे की तरफ आप लोगों को यहाँ पर फॉग लैम्प लगाने के लिए स्पेस मिल जाता है बम्पर में, जो कि आप लोग कंपनी से आफ्टर मार्केट जाके इंस्टॉल करवा सकते हैं। On road प्राइसिंग की बात करें इस पर्टिकुलर वेरिएंट की रायपुर में, तो ये आप लोगों को पड़ेगा fifteen lakh eighty eight thousand rupees का। डीलरशिप का नंबर मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो उनको आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं किसी भी क्वारी के लिए। काफी बड़ा बोनट मिलता है यहाँ पर, एक वॉशर मिल जाता है दो वाइपर के साथ। विंडशील्ड को क्लीन करने के लिए फेंडर में मिलते हैं टर्न इंडिकेटर। और ये हैं दोस्तों इसके पंद्रह इंच के स्टील रिम, आगे डिस्क और पीछे ड्रम ब्रेक मिलते हैं गाड़ी के अंदर। ब्लैक फिनिश में यहाँ पर नीचे की तरफ क्लैडिंग मिल जाती है, केवल व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ ही आती है फोर्स तूफान। BS6 diesel engine मिल जाता है यहाँ पर आप लोगों को, जिसमें कोई भी आप लोगों को एडब्लू डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, तो उसका एक जो खर्चा है वो यहाँ पर सेव हो रहा है। बाकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो लगभग 63.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी ऑफर करती है गाड़ी। लेंथ की बात करें तो 5.1 मीटर की लेंथ मिलती है और 2.2 मीटर की हाइट मिलती है फोर्स तूफान के अंदर। एंड ये इसका बैक से लुक है कंप्लीट। काफी बड़े बिग साइज ग्लास एरिया मिलते हैं, तो गाड़ी में अंदर बैठने के बाद क्लस्ट्रोफोबिक फील नहीं होगा और काफी खुला खुला बैठेंगे। और ये फोर्स की बैजिंग, हेलोजन टेल लैम्प मिल जाती है, पीछे की तरफ फुटस्टेप मिल जाता है। और ये इसका स्पेयर व्हील जो कि आप लोगों को पीछे माउंटेड देखने को मिलता है। एंड ये नए स्टाइलिश तूफान के ग्राफिक्स मिल जाते हैं। काफी बिग साइज विंडो मिलता है यहाँ पर। पीछे आप लोगों को यहाँ अगर सस्पेंशन की बात करें तो लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन मिल जाते हैं और आगे आप लोगों को यहाँ पर इंडिपेंडेंट डबल विशबोन सस्पेंशन मिलते हैं। और आइए पीछे का डोर यहाँ से ओपन कर लेता हूं मैं। तो फुटस्टेप की मदद से काफी इजीली यहाँ पर अंदर जाया जा सकता है। एंड यहाँ पर आप लोगों को बेज फिनिश में ही डोर हैंडल मिल जाता है, ओपन या क्लोज करने के लिए डोर। एंड यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके का यहाँ पर सिटिंग अरेंजमेंट देखने को मिलता है, जिसमें आप लोगों को ट्वेल्व सीटर गाड़ी मिल जाती है। आराम से इसके अंदर फोर्टीन लोग भी बैठ सकते हैं बिना किसी परेशानी के एडजस्ट होके। बाकी आप लोग देख सकते हैं अंदर गाड़ी में बैठने के बाद हेडरूम बिल्कुल अच्छा मिल रहा है यहाँ पर, और लेगरूम में भी ऐसा कोई दिक्कत नहीं आती। साइड फेसिंग सीट्स मिल जाती हैं इसके अंदर। और इसमें और फोर्स की जो न्यू सिटी लाइन आई है उसमें केवल सीटिंग अरेंजमेंट का डिफरेंस है, और हालांकि बाहर से और अंदर से उसमें कुछ अपडेट्स भी किए गए हैं फोर्स सिटी लाइन के अंदर। लेकिन तूफान आप लोगों को यहाँ पर प्रॉपर रॉ गाड़ी देखने को मिलती है। और इसके अंदर कुछ इस तरीके का सीटिंग अरेंजमेंट मिलता है, ऊपर की तरफ रीडिंग लैंप मिल जाती है। और जो विंडो है आप लोग देख सकते हैं, विंडो को भी ओपन कर सकते हैं, जिससे प्रॉपर एक एयर का सर्कुलेशन बना रहे गाड़ी के अंदर।
एसी, नॉन एसी और पावर विंडो भी आप लोग जो है इसका मॉडल अलग से आता है और वो सारी चीजों की जो कॉस्टिंग है वो अलग से ऐड होती है फोर्स तूफान के अंदर। काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी मिलती है। पीछे वाला जो बम्पर मिलता है गाड़ी के अंदर, वहां पर भी आप लोगों को रिवर्स पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं रिफ्लेक्टिंग टेप के साथ। 191 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ऑफर करती है फोर्स तूफान। और ये कंप्लीट लुक है यहाँ पर। और आइए पीछे के डोर का कंप्लीट लुक देखते हैं। पैसेंजर साइड डोर का ओपन करके ब्लैक फिनिश में ही डोर हैंडल मिलते हैं। एंड ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों यहाँ पर गाड़ी का रियर डोर का लुक ओपन होने के बाद। ड्यूल टोन फिनिश में डोर मिल जाता है। काफी वाइड ओपन होता है गाड़ी का डोर, तो गाड़ी में अंदर जाने में बाहर आने में ऐसा कोई दिक्कत नहीं आएगी। पावर विंडो नहीं मिलते इस पर्टिकुलर वेरिएंट के अंदर। बाकी dual tone black and beige finish में आप लोगों को विनाइल अपॉल्स्ट्री मिल जाती है इसके अंदर। और गाड़ी का जो इनग्रेस एंगल है वो आप लोगों को यहाँ पर काफी अच्छा मिलता है। जैक आप लोगों को यहाँ पर नीचे की तरफ ही देखने को मिलता है फोर्स तूफान के अंदर। और पीछे की सीट में यहाँ पर आराम से तीन से चार लोग कंफर्टेबली बैठ सकते हैं, क्योंकि गाड़ी की चौड़ाई जो है वो काफी अच्छी देखने को मिलती है यहाँ पर। हाइट एडजस्टेबल हेडरेस्ट भी मिल जाते हैं आप लोगों को यहाँ पर सेकेंड रो की सीट में दो, और फ्रंट में भी तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं गाड़ी के अंदर। बेज फिनिश में ही आप लोगों को गाड़ी के अंदर रूफ लाइनर मिलता है। काफी मतलब इसकी जो इंजन की कॉस्टिंग है वो यहाँ पर काफी लो टू मेंटेन इंजन है। काफी अच्छे माइलेज आप लोगों को निकाल के दे देगा अगर इस सेगमेंट की गाड़ियों से कंपेयर करके देखें तो। प्राइवेट यूज के लिए और कमर्शियल यूज के लिए, दोनों यूज के लिए आप लोग इसको जो है रजिस्टर करा सकते हैं फोर्स तूफान को। ऊपर की तरफ ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं, सीट्स के पीछे पॉकेट मिलती है जहां पर आप लोग अपनी जो बॉटल है उसको कैरी कर सकते हैं। नीचे की तरफ यहां पर आप लोगों को सेंटर कंसोल में 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी देखने को मिल जाता है पीछे की तरफ। बाकी फ्रंट की दोनों ही सीट्स के पीछे आप लोगों को यहाँ पर पॉकेट मिल जाती है। और ये जो सारी चीजें कंपनी की तरफ से स्टॉक आ रही है फोर्स तूफान के अंदर। BS6 diesel engine मिल जाता है, काफी पावरफुल। और आइए अब गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक यहाँ पर ओपन करके दिखा देता हूं मैं। तो दोस्तों ऐसा कुछ दिखता है गाड़ी के ड्राइवर साइड गेट का लुक। यहाँ पर भी आप लोगों को ड्यूल टोन फिनिश मिल जाती है, ब्लैक एंड बेज। और एक कंप्लीट लुक देख सकते हैं आप लोग यहाँ पर। डोर ओपन होने के बाद यहाँ पर टायर प्रेशर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन मिल जाती है डोर के अंदर। और ये ओवरऑल कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है गाड़ी के। ड्यूल टोन फिनिश में डैशबोर्ड मिल जाती है ब्लैक एंड बेज, जिससे काफी एरी फीलिंग आती है गाड़ी के अंदर। और ऐसी कुछ दिखती है गाड़ी की फ्रंट की सीट। हाइड्रोलिक स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है यहाँ पर। सीट को आप लोग एडजस्ट नहीं कर सकते हाइट की अगर बात करें तो। बाकी स्लाइड कर सकते हैं और रिक्लाइन कर सकते हैं सीट को बेहतर कंफर्ट के लिए। नीचे की तरफ जो पेडल्स का स्पेस दिया गया है वो भी काफी अच्छा है, तो ड्राइवर को जल्दी थकान नहीं होगी गाड़ी ड्राइव करते वक्त लॉन्ग ड्राइव में। और चलिए अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ, डोर से यहाँ पर क्लोज कर लेता हूँ।
एंड ऐसी कुछ कीज देखने को मिलती हैं आप लोगों को मैनुअल सेंट्रल लॉकिंग के साथ। यहाँ से मैं की इंसर्ट कर लेता हूँ और ऐसा कुछ दिखता है दोस्तों फोर्स तूफान का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ऑन होने के बाद कंप्लीट वेलकम आप लोगों को करता है ये। और जिसकी लाइट्स का इल्यूमिनेशन है वो यहाँ पर काफी अच्छा देखने को मिलता है। राइट साइड में स्पीडोमीटर मिलता है, लेफ्ट साइड में आरपीएम मीटर मिलता है और बीच में एमआईडी, जो कि ट्रिप ए ट्रिप बी, गाड़ी का real time average, engine coolant temperature, fuel level, ये सारी चीजें शो कर देगा वार्निंग लाइट्स के साथ। हेडलैम्प का लेवल वहीं से एडजस्ट कर सकते हैं आप लोग एंड यहाँ थोड़ी स्पेस मिल जाती है। बाकी स्टीयरिंग व्हील आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके का देखने को मिलता है। फोर्स मोटर की बैजिंग मिल जाती है स्टीयरिंग व्हील के अंदर। और गाड़ी में अंदर बैठने के बाद प्रॉपर बोनट दिखाई देता है एंड तक, तो प्रॉपर एक कॉन्फिडेंस बना रहेगा गाड़ी को ड्राइव करते वक्त। काफी ऊंचे आप बैठते हैं यहाँ पर अगर रोड से कंपेयर करें तो, तो वो भी एक बेनिफिट है फोर्स तूफान का, क्योंकि इसका ग्राउंड क्लियरेंस आप लोगों को 191 mm का देखने को मिलता है। ये नॉन एसी वेरिएंट आप देख रहे हैं जिसके अंदर म्यूजिक सिस्टम भी आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है। एसी वेरिएंट लेंगे तो वहां पर आप लोग जो है इसके अंदर टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम भी इंस्टॉल करवा सकते हैं कंपनी की तरफ से ही, जिसकी कॉस्टिंग अलग से ऐड होगी। यहाँ पर दोनों आप लोगों को सनसेट मिल जाते हैं, जहां पर ड्राइवर साइड सनसेट में टिकट होल्डर मिलता है। और ये दोस्तों इसका मैनुअल गियर बॉक्स है यहाँ पर, जो कि काफी स्मूथ गियर शिफ्टिंग के साथ आता है। इसके जो गियर के थ्रोज हैं वो भी काफी आप लोगों को यहाँ पर सिंपल एंड एक्यूरेट देखने को मिलते हैं। काफी अच्छी पोजीशन में गियरिंग मिलती है, ड्राइवर की रीच में सारी चीजें। लॉकेबल ग्लव बॉक्स मिलता है यहाँ पर आप लोगों को। फोर्स की बैजिंग मिल जाती है डैशबोर्ड के अंदर भी। और ओवरऑल कंप्लीट डैशबोर्ड का लुक है। गाड़ी में अंदर बैठने के बाद अच्छी चीज ये लगी कि काफी ज्यादा ब्लैक एंड बेज इंटीरियर होने के कारण काफी ज्यादा आप लोगों को यहाँ पर एरी फीलिंग आती है गाड़ी में। अगर फोर्स सिटी लाइन से कंपेयर करें, वहां पर आप लोगों को ऑल ब्लैक फिनिश में जो है इंटीरियर देखने को मिलता है। और आइए दोस्तों मैं गाड़ी का बोनट ओपन कर लेता हूँ और देख लेते हैं गाड़ी का इंजन। काफी अच्छी बिल्ड क्वालिटी देखने को मिलती है यहाँ पर फोर्स तूफान के अंदर। और ये इसका कंप्लीट यहाँ पर फ्रंट से लुक है, केवल व्हाइट कलर ऑप्शन के साथ ही आती है फोर्स तूफान। और यह है दोस्तों इसका 2.6 लीटर का common rail DI diesel engine four cylinder BS6, जो कि आप लोगों को यहाँ पर 91 हॉर्स पावर देगा और 250 एनएम ऑफ टॉर्क, 63.5 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलेगी और लगभग 12 से 14 का माइलेज आप लोगों को निकाल के दे देगा ये 12 टू 14। ऊपर बोनेट में पैडिंग मिलती है जिससे केबिन में साउंड कम जाए। और ये इंजन बे का कंप्लीट लुक है। यह इंजन फोर्स ट्रेवलर, फोर्स तूफान और फोर्स सिटी लाइन के अंदर भी यूज होता है। तो चलिए दोस्तों मैं गाड़ी का बोनट यहाँ से क्लोज कर लेता हूँ। तो दोस्तों आप लोगों को कैसे लगा मेरा फोर्स तूफान का ये वीडियो मुझे कमेंट से बताइए। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आप लोग और ऐसी वीडियो देख सकें। तो दोस्तों इसी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।